आज हम देखेंगे वापसी कहानी, लेखक उषा प्रियम्बदा। चलो इस कहानी के कुछ प्रश्न देखते हैं। इसका पहला प्रश्न है, उषा प्रियम्बदा का कहानी संग्रह है, उनके कहानी संग्रह है एक कोई दूसरा। उषा प्रियम्बदा कहानीकार है किस युग की? उषा प्रियम्बदा कहानीकार है प्रगतिवाद युग का। उषा प्रियम्बदा कृत कहानी संग्रह है, उनके कहानी संग्रह है रुकोगी नहीं राधिका। जिंदगी और गुलाब के फूल उषा प्रियम्बदा की कौन सी विधा है? जिंदगी और गुलाब के फूल उषा प्रियम्बदा की कहानी संग्रह है। उनकी कहानी के प्रतीक प्रतीक कैसे है? उनकी कहानी के प्रतीक है भटकने वाले नहीं है। उनकी कहानियों के पात्र किसे सुलझाने में सहज अग्रमुख होते हैं? उनके कहानी के पात्र व्यक्तिगत उलझनों को सुलझाने में सहज अग्रमुख होते हैं। उन्होंने मैरी उन्होंने मैनरिज्म में किससे बांधा नहीं? उन्होंने मैनरिज्म में कथ्य के संदर्भ और शैली को बांधा नहीं। आपकी कहानियों की प्रकृति है संवेदनात्मक। उनकी भाषा में क्या पाई जाती है? उनकी भाषा में सहजता, आत्मीयता पाई जाती है। अगला प्रश्न है, एक कोई दूसरा संकलन में कितनी कहानियां हैं? एक कोई दूसरा संकलन में कुल सात कहानियां हैं। वो अंग्रेजी की अध्यापिका थी कहाँ? वो अंग्रेजी की अध्यापिका थी प्रोजाक विश्वविद्यालय में। वे उच्चाध्ययन हेतु कहाँ चली गई थी? वे उच्चाध्ययन हेतु अमेरिका चली गई थी। किसने कमरे में सामान पर नजर दौड़ाई? गयाधर बाबू ने कमरे में सामान पर नजर दौड़ाई। यह डिब्बा कैसा है? यह डिब्बा कैसा है किसने पूछा? यह गणेशी ने पूछा। डिब्बे में था क्या? डिब्बे में था बेसन के लड्डू। गजाधर बाबू का नाता टूट रहा था किससे? स्नेह, आनंदमय, सहज संसार से गजाधर बाबू का नाता टूट रहा था। गणेशी ने अंगोछे के छोर से क्या पूछा? गणेशी ने अंगोछे के छोर से आंखें पूछा। क्या कुरूप और नग्न लग रहा था? रेलवे क्वार्टर का कमरा कुरूप और नग्न लग रहा था।
उनके बच्चे तथा पत्नी शहर में रहते थे, क्यों? पढ़ाई के लिए। उनका बड़ा लड़का था, गयाधर बाबू का बड़ा लड़का था अमर। गयाधर बाबू स्वभाव से थे स्नेही। उनकी लड़की थी, उनकी लड़की थी कांति। कभी प्रकृति के न होने पर भी उन्हें पत्नी की स्नेहपूर्ण बातें याद आती रहती। किन्हें? गयाधर बाबू को। गयाधर बाबू ने टोपी कहाँ रखी? गयाधर बाबू ने टोपी चारपाई पर रखी। नृत्य की नकल कर रहा था कौन? नृत्य की नकल नरेंद्र कर रहा था। कौन हंस हंस कर दोहरी हो रही थी? बसंती हंस हंस कर दोहरी हो रही थी। गयाधर बाबू को देखकर नरेंद्र ने क्या मुंह से लगा लिया? गयाधर बाबू को देखकर नरेंद्र ने चाय का प्याला मुंह से लगा लिया। बसंती का शरीर हंसी रोकने में क्या होता था? बसंती का शरीर हंसी रोकने में हिलता था। चाय मुझे भी देना, किसने कहा? यह गयाधर बाबू ने कहा। पत्नी ने नाक भौं चढ़ाकर चारों ओर देखा, चारों ओर देखा झूठे बर्तन। पिता ने बसंती पर क्या जिम्मेदारी सौंपी? पिता ने बसंती पर शाम का खाना बनाने के लिए जिम्मेदारी सौंपी। सुबह का भोजन किसे बनाने के लिए कहा? सुबह का भोजन पत्नी को बनाने के लिए कहा। पढ़ने का तो बहाना है, किसने कहा? किसने कहा गया? पढ़ने का तो बहाना है, गयाधर बाबू की पत्नी ने कहा। घर के बीच में बंधी हुई थी क्या? अलगनी। गयाधर बाबू ने सोचा वह लावण्यमयी युवती जीवन की राह में कहाँ खो गई है। यह लावण्यमयी युवती कौन थी? यह लावण्यमयी युवती थी उनकी पत्नी। नरेंद्र क्या सरका कर उठ खड़ा हुआ? नरेंद्र थाली सरकाकर उठ खड़ा हुआ। गयाधर बाबू ने टोका किसे? गयाधर बाबू ने टोका बसंती से। गयाधर बाबू ने मन में क्या निश्चय कर लिया था? गयाधर बाबू ने मन में निश्चय कर लिया था बसंती की शादी। सुबह घूमकर लौटने के बाद गयाधर बाबू ने देखा बैठक में चारपाई नहीं थी। गयाधर बाबू ने कोट कहाँ टांग दिया? गयाधर बाबू ने कोट अलगनी में टांग दिया। घर जाने की खुशी में गयाधर बाबू क्या अनुभव किया? गयाधर बाबू विषाद अनुभव किया। आप बीच में न पड़ा कीजिए, किसने कहा? यह गयाधर बाबू की पत्नी ने कहा। गयाधर बाबू की सारी खुशी किस में डूब गई? गयाधर बाबू की सारी खुशी गहरी उदासीनता में डूब गई। हर चीज में दखल क्यों देते हैं, यह किसका कथन है? यह कथन है गयाधर बाबू, यह कथन है अमर की। बहू को चौके में भेजने से क्या हुआ? बहू को चौके में भेजने से पंद्रह दिनों का रेशन पाँच दिनों में खत्म हो गया। गयाधर बाबू को कहाँ नौकरी मिली? गयाधर बाबू को राशमीमल चीनी मिल में नौकरी मिली। पत्नी पति के साथ नहीं गई, क्यों? क्योंकि वह गृहस्थी और सयानी लड़की को छोड़ना नहीं चाहती थी। गहरे मौन में डूब गए कौन? गहरे मौन में डूब गए कौन? गयाधर बाबू ने। रिक्शे में क्या रखा गया? रिक्शे में टीन बॉक्स, पतला बिस्तर रखा गया। बहू ने अमर से क्या पूछा? बहू ने अमर से पूछा सिनेमा ले चलिएगा। अगला प्रश्न है, पत्नी ने क्या निकालने के लिए कहा? पत्नी ने चारपाई निकालने के लिए कहा। गयाधर बाबू ने कमरे में एक नजर दौड़ाई, किस पर? गयाधर बाबू ने कमरे में एक नजर दौड़ाई जमा सामान पर। वापसी कहानी का नायक कौन है? वापसी कहानी का नायक है गयाधर बाबू। गयाधर बाबू किस नौकरी से रिटायर हुए थे? गयाधर बाबू रेलवे की नौकरी से रिटायर हुए थे। गयाधर बाबू ने नौकरी में कितने वर्ष अकेले व्यतीत किए? गयाधर बाबू नौकरी में पैंतीस वर्ष अकेले व्यतीत किए। पटरी पर रेल के पहियों की खटखट गयाधर बाबू के लिए क्या था? गयाधर बाबू के लिए था मधुर संगीत। गयाधर बाबू ने कुल कितने बच्चे थे? गयाधर बाबू के कुल थे चार बच्चे। गयाधर बाबू पैंतीस वर्ष तक कहाँ कार्यरत थी? गयाधर बाबू पैंतीस वर्ष तक रानीपुर में कार्यरत थी। गयाधर बाबू का बिस्तर कौन बांध रहा था? गयाधर बाबू का बिस्तर गणेशी बांध रहा था। किसको देखते ही घर में सन्नाटा छा गया? गयाधर बाबू को देखते ही घर में सन्नाटा छा गया। अलगनी कहाँ बंधी हुई थी? अलगनी घर के बीचों बीच बंधी हुई थी। बसंती को किसने रोका? बसंती को गयाधर बाबू ने रोका। गयाधर बाबू ने अलगनी पर क्या टांग दिया? गयाधर बाबू अलगनी पर कोट टांग दिया। चारपाई निकालने के लिए किसने कहा? चारपाई निकालने के लिए पत्नी ने कहा। वापसी कहानी किसने लिखी थी? वापसी कहानी उषा प्रियम्बदा ने लिखी थी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। Thank you.